हेलो एवरीवन, मैं RC VISHWAKARMA math के एक नए और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ आज हम लोग वीडियो देखेंगे। आप लोग का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। अगर कहीं हमको एक संख्या ले लिया जाए, जैसे मान लेते हैं चौबीस, चौबीस में किन किन संख्याओं का भाग जाएगा, अगर ये पता करना हो तो हम लोग एक विधि अपना लें। जैसे अगर एक से भाग देना हो तो कितनी बार जाएगा, चौबीस बार जाएगा, सिंपल सी चीज़ है। अगर कहीं दो से भाग दे रहे हो तो कितनी बार जाएगा, बारह बार जाएगा। तीन से भाग दे रहे हो तो आठ बार जाएगा। चार से भाग दे रहे हो तो छः बार जाएगा। ये तो सिंपल चीज़ है, समझ में आ रहा होगा। अब पाँच से इसमें भाग जाएगा नहीं, छः बार अगर ले जाते हैं तो छः यहाँ लिखेंगे तो यहाँ पे हमको, हमको चार लिखना पड़ेगा। तो ये संख्या यहाँ पे है, ऑलरेडी है, आ चुका है, तो फिर से आगे उसको हम नहीं लाएंगे। अब ये क्रम भले ही चार गुणे छः है या छः गुणे चार, बात तो एक ही है। तो अब संख्याओं का पता करना है कि वे कौन-कौन सी संख्याएं हैं जिसका चौबीस में भाग चला जाएगा। तो हम लिखेंगे चौबीस बराबर चौबीस में जो है एक का भाग जाएगा, दो का भाग जाएगा, तीन का, चार का, छः का, आठ का, बारह का, आठ का, बारह का और खुद चौबीस का, चौबीस का भी भाग जाएगा, जाहिर सी बात है। तो इसी तरह से और भी अगर संख्या ले लें तो जैसे सोलह का, तो यहाँ पे हो जाएगा एक गुणे सोलह, दो से भाग देंगे तो आठ बार, तीन से भाग जाएगा नहीं, चार से भाग देंगे तो चार बार, फिर पाँच से भाग जाएगा नहीं, छः से जाएगा नहीं, सात से जाएगा नहीं, आठ से, आठ से भाग देंगे तो दो बार, ये यहाँ आ चुका है, है ना। अब उसको नहीं ले जाएंगे। फिर उसके बाद आठ के बाद सीधे डायरेक्ट सोलह होगा, ये भी आ गया, यानी कि हो गया। अब सोलह में संख्याओं का पता करना होगा कि किस किस संख्या का भाग जा रहा है। तो सोलह के लिए हम लोग लिखेंगे एक दो चार, एक दो चार, फिर से चार, फिर से चार लिखने की जरूरत नहीं है भाई, हमको तो ये पता करना है कि सोलह में किन किन संख्या का भाग जाएगा, तो चार का हम लिख दिए, फिर उसके बाद आठ, फिर सोलह।
ठीक है, अब ये सब जो संख्याएं हैं जिसका भाग, जिन इन संख्याओं का भाग इसमें चला जा रहा है या इन सभी संख्याओं का भाग जब 24 में चला जा रहा है, तो इस तरह की संख्याओं को हम अपवर्तक कहते हैं, factor कहते हैं उसको। अपवर्तक यानी factor. ये 24 के सब factor हैं। factor का मतलब कि उस संख्या का भाग इसमें चला जाएगा। ये सब 16 के factor हैं। तो हमारा हेडिंग होगा पहला अपवर्तक। अपवर्तक जिसको हम कहते हैं अंग्रेजी में factor. तो factor क्या हो गया? किसी भी संख्या में जिन जिन संख्याओं का भाग चला जाए उन सभी संख्याओं को उस संख्या का factor या अपवर्तक कहते हैं। ठीक है, अब अगर कि हम इसकी बात करें 24 और 16 की बात करें तो इसमें कुछ factor ऐसे होंगे जो 24 में भी भाग जा रहे होंगे और 16 में भी भाग जा रहे होंगे। ठीक है, तो कौन-कौन है यहाँ पर? एक है, ठीक है, दो है, फिर चार है, आठ है, इतने हैं, है ना। तो ये, ये तो अपवर्तक है, ये अपवर्तक है और ये दोनों में मिल गया तो इसको हम कहेंगे समान अपवर्तक, है ना। समान अपवर्तक कहेंगे, समान अपवर्तक जो दोनों में आ रहा है। क्या क्या है? एक है, दो है, चार है, आठ। इस समान अपवर्तक को समापवर्तक कहा जाता है। समान अपवर्तक को समापवर्तक। तो अगला हेडिंग हमारा होगा समापवर्तक। समापवर्तक इसको कहेंगे हम, क्योंकि देखिए ये कॉमन है, है ना, ये कॉमन है, ये वन जो है इसमें भी, इसमें भी, दोनों में जब रहता है तो उसको कॉमन बोलते हैं। दो यहाँ भी है, यहाँ भी है तो कॉमन हो गया। चार यहाँ यहाँ है, कॉमन हो गया, है ना। तो इसको बोलेंगे common factor. समापवर्तक का मतलब common factor. ठीक, ये हो गया। अब इस common factor में, इस common factor में जो कॉमन मिला है, इस common factor में सबसे बड़ा कौन factor है? ये आठ है। तो सबसे बड़ा को हम महत्तम कहते हैं, क्या कहते हैं? महत्तम। तो आठ, देखिए ये समान अपवर्तक यानी समापवर्तक, आठ की जब हम बात करेंगे, महत्तम की बात करें, महत्तम समापवर्तक तो कितना होगा? आठ होगा। हमारा जो अगला हेडिंग होगा वो होगा महत्तम समापवर्तक। महत्तम समापवर्तक इसको कहेंगे highest common factor. Highest common factor क्या होगा? कॉमन फैक्टर्स में जो सबसे बड़ा factor होगा उसी को हम Highest common factor बोलेंगे। संख्याओं के अपवर्तकों में जितने भी समान अपवर्तक हैं उन समान अपवर्तकों में सबसे बड़ा अपवर्तक महत्तम समापवर्तक कहलाता है। सिंपल से बात है। तो ये हो गया महत्तम समापवर्तक का। इसके बाद जो और तरीके हैं महत्तम समापवर्तक निकालने के, वो पहला है गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि ये सब तो आप लोग जानते हैं। मुझे लगा कि इसमें से हो सकता है और बहुत लोग जानते हों, लेकिन मुझे लगा कि ये गुणनखंड विधि जैसे चौबीस का गुणनखंड क्या होगा, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, और सोलह का दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह। तो यहाँ पर मासा निकालना होगा तो क्या होगा, दो कॉमन, देखिए यहाँ पे दो कॉमन तो दो लिख दिया, यहाँ दो कॉमन दो लिख दिया, यहाँ दो कॉमन दो लिख दिया। अब कोई कॉमन नहीं है, ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ, ऐसे हो गया। और एक और विधि है भाग विधि। भाग विधि में क्या होता है, चौबीस सोलह में चौबीस बड़ा है, इसमें सोलह से भाग दे देंगे, कितनी बार, एक बार, आठ से यहाँ पे फिर सोलह लिख देंगे, दो बार, आठ, आठ दूना सोलह। तो ये जो अंतिम बार जो काटा है, है ना, आठ काटा है ना इसको पूरा पूरा, तो आठ जो है मसा हो जाएगा, ये आठ क्या हो जाएगा, मसा। तो ये दो तरीके हैं मसा निकालने के, highest common factor H C F, H C F बोलते हैं यहाँ पे, बल्कि कैपिटल कर दीजिए। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग मेरे चैनल RC VISHWAKARMA को सब्सक्राइब कीजिए, आपको इसी तरह के बहुत से वीडियो आ, मैं बनाता रहता हूँ। आप लोग अगर मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं तो उसकी जानकारी आप लोग को मिलती रहेगी।